इस पृथ्वी में सभी को समान रूप से जीने का अधिकार है। इस दुनिया के सभी लोगों को समानता का अधिकार मिले, इसीलिए हर साल 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों 10 दिसंबर को World HUMAN rights day मनाया जाता है, हर साल मनाया जाता है। और इसमें यहाँ पर जितने भी लोग हैं इस पृथ्वी में सभी को समानता का अधिकार मिले, इसीलिए यह दिवस मनाया जाता है। तो इसके बारे में हम लोग जानकारी को थोड़ा सा देखते हैं, यह इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ यहाँ पर थीम क्या है इस चीज़ को भी मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। यूनाइटेड नेशंस महासभा ने 10 दिसंबर 1948 को घोषणा पत्र में निश्चित किया कि 10 दिसंबर को हर साल अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाएगा और इसकी शुरुआत 1950 से शुरू हुआ। तो दोस्तों यूनाइटेड नेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 10 दिसंबर 1948 को एक घोषणा पत्र में यह निश्चित किया कि 10 दिसंबर को यानी कि 10 दिसंबर को हर साल अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाएगा और इसका जो शुरुआत हुआ वह 1950 यानी कि 1950 से शुरू हुआ। ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि इसकी शुरुआत जो हुई वह 1950 से शुरू हुई है। दुनिया के लोगों के अधिकार समान हैं। भाषा, नस्ल, रंग, लिंग, धर्म, विचार आदि पर कोई भेदभाव नहीं होनी चाहिए, इसीलिए मानवाधिकार का निर्माण हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोग हैं इस पृथ्वी में उनका जो है अधिकार समान है इस पृथ्वी पर, और उनका जो अपना भाषा है, नस्ल है, जो रंग है, लिंग है, रिलीजन है, थॉट है, इन आदि पर भी कोई भेदभाव नहीं होनी चाहिए। इन्हीं सारी चीज़ों को लेकर के ही यहाँ पर मानवाधिकार का निर्माण हुआ है। दोस्तों हर साल थीम के साथ मनाया जाता है विश्व मानवाधिकार दिवस यानी कि World HUMAN rights day. तो इस वर्ष का जो थीम है यानी कि 2022 का जो थीम है वह क्या है, जो इम्पोर्टेंट एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस वर्ष का थीम है गरिमा, स्वतंत्रता और सभी के लिए न्याय। इसी को हम लोग इंग्लिश में कहेंगे dignity, freedom and justice for all. तो यह है इस वर्ष यानी कि 2022 का थीम है गरिमा, स्वतंत्रता और सभी के लिए न्याय। इसी को हम लोग हिंदी में कहते हैं और इसे इंग्लिश में कहेंगे dignity, freedom and justice for all. दोस्तों पिछले साल की भी हम लोग थीम की बात कर लेते हैं। तो पिछले साल यानी 2021 का जो थीम था वह था असमानताओं को कम करना। तो यह हिंदी में था असमानताओं को कम करना, एलिमिनेट इनइक्वालिटी, ये इंग्लिश में है एलिमिनेट इनइक्वालिटी। तो ये जो दोनों थीम है उसको याद रखना है, लेकिन आप लोगों को 2022 का जो थीम है वह याद करना है dignity, freedom and justice for all. तो ये हो गया। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर भारत देश की यानी कि अपने देश भारत के बारे में बात करते हैं। तो मानवाधिकार के लिए सबसे पहले ज्योतिबा फुले के द्वारा आवाज़ उठाई गई थी और बाद में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मानवों को अपने सामान्य अधिकार दिलाने के लिए हर तरह से लड़ाई लड़ी। तो यहाँ पे भारत के रिस्पेक्ट में बात करते हैं तो मानवाधिकार के लिए सबसे पहले जो है ज्योतिबा फुले ने आवाज़ उठाई थी कि यहाँ के जो लोग हैं, जो महिलाएं हैं, जो पुरुष हैं, जो बच्चे हैं, उनको अपना अधिकार मिले इसके लिए आवाज़ उठाए थे ज्योतिबा फुले ने। और बाद में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने यहाँ पर जितने लोग थे उनके लिए जो उनका सामान्य अधिकार है उनको दिलाने के लिए भी हर तरह से लड़ाई लड़ी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। बाद में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारत के जो है संविधान निर्माता भी बने, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। दोस्तों, भारत में 28 सितंबर 1993 से मानवाधिकार कानून अमल में लाया गया और बाद में जो हुआ यहाँ पर 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे से मानवाधिकार कानून को अमल में लाया गया था। तो ये भारत के रिस्पेक्ट में अगर हम लोग जानते हैं तब ऐसे है। तो ज्योतिबा फुले जो थे वे सबसे पहले यहाँ पर मानवाधिकार के लिए आवाज़ उठाई थी और बाद में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। तो यही थी World HUMAN rights day के बारे में, जो कि 10 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है और यह 1950 यानी कि 1950 से हर साल मनाया जा रहा है। तो यहाँ पर जो थी कब से मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है और जो थीम क्या था वो मैंने आप लोगों को बता दिया है।